Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं तीखा चटपटा सा bhindi masala. आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए, रोटी पराठा या राइस के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। और अगर आपको रेसिपी पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, अपने फैमिली और फ्रेंड का ज़रूर शेयर करें। और चलिए आज की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने इसके लिए 250 ग्राम भिंडी लिया है और इसे अच्छी तरह से धोकर सुखा लिया है। उसके बाद इसे मैंने थोड़े मीडियम साइज़ में कट कर लिया है। आपको इस तरह से भिंडी में बीच से इसमें कट लगाना है जिससे इसमें मसाला अच्छी तरह से चला जाए। अब एक पैन को अच्छी तरह से पहले हम गर्म होने देंगे, उसके बाद यहाँ पे तेल डालेंगे। मैंने यहाँ पे लगभग छः से सात चम्मच तेल लिया है और तेल को अच्छी तरह से पहले गर्म कर होने देंगे हम। तेल गर्म हो चुका है, अब इसमें हम भिंडी डालेंगे और भिंडी को आपको मीडियम हाई फ्लेम में फ्राई करना है। आप चाहे तो इसमें हल्का सा नमक दे सकते हैं, मैंने यहाँ पे नमक नहीं डाला है। इसे बस ऐसे ही फ्राई करके निकाल लेंगे। जब तक भिंडी फ्राई हो रहा है तब तक हम यहाँ पे इसका कुछ मसाला रेडी कर लेते हैं। और यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है, हरी मिर्च, एक छोटी चम्मच धनिया का पाउडर, आधी छोटी चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा का पाउडर। अगर आपको भिंडी थोड़ी खट्टी नहीं चाहिए तो आप टमाटर का अमाउंट कम कर सकते हैं। अब इसे हम अच्छी तरह से पीस लेंगे। आप देख सकते हो इसका अच्छा सा पेस्ट बनकर रेडी है। आप देख सकते हो भिंडी अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है, इसे हम निकाल लेते हैं। भिंडी को ओवर कुक ना करें क्योंकि मसाले के साथ भी इसे हमें हल्का पकाना है। अब सेम तेल में हम थोड़ा सा जीरा डालेंगे और जीरे को थोड़ा सा चटकने देंगे। अब इसमें हम मसाला का पेस्ट डालेंगे जो हमने स्टार्टिंग में बना के रखा था। अब इसमें हम आधी चम्मच हल्दी डालेंगे। आप चाहे तो मसाला डालने के वक्त भी हल्दी डाल के पीस सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डालें और इसे अच्छी तरह से मिला लें। इसमें हल्का सा पानी डालें। जार में मैंने थोड़ा सा पानी डालकर उसे मिला लिया था। अब इसे कवर कर दें और उसका फ्लेम लो कर दें और लो फ्लेम में इसे पाँच से सात मिनट तक कवर करके पकने दें। लगभग पाँच मिनट कंप्लीट हो चुका है, इसे हम मिला लेते हैं। मसाले से तेल होने लगा है। अब इसमें हम हल्का सा पानी डालेंगे। मैंने यहाँ पे हाफ कप पानी का इस्तेमाल किया है जो कि लगभग 150 एम एल कितना है। इसे हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब इसमें हम फ्राई किया हुआ भिंडी डालेंगे और इसे एक बार अच्छी तरह से पहले हम मिला लेते हैं। इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद इसे हम ढक देंगे और ढक करके लो फ्लेम में आराम से इसे पाँच से सात मिनट तक और पकने देंगे। लगभग छः से सात मिनट हो चुका है, इसे हम मिला लेते हैं।
चटपटी खट्टी तीखी bhindi masala बनकर रेडी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अब इसका फ्लेम आप बंद कर दें। आप इसे रोटी राइस के साथ खाकर देखें, यकीन मानिए आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। और आप इसे राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye, take care and thank you for watching.